हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो बच्चों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आज यूपीपीसीएल के जो रिक्रूटमेंट है उसकी सैलरी के बारे में कि आपको इन हैंड सैलरी कितनी दी जाएगी, जिसके अंदर हम बात करेंगे इसकी Executive Assistant की वैकेंसी के बारे में, उसके बाद टेक्निकल टेक्नीशियन की जो वैकेंसी निकली है उसके अंदर कितनी सैलरी रहेगी उसके बारे में, और लास्ट में बच्चों यहाँ पे हम देखेंगे आपका जो कंप्यूटर असिस्टेंट है उसके अंदर कितनी सैलरी रहेगी उसके बारे में। इसी के साथ बच्चों अगर आप लोग ने इसके प्रीवियस या क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं किए हैं तो वो कैसे आप डाउनलोड करेंगे उसके बारे में भी हम बताएंगे। प्लस इसके जो प्रैक्टिस पेपर है, जो प्रैक्टिस एमसीक्यूज़ हैं, वो भी हमने अपनी वेबसाइट पर प्रोवाइड करा दिए हैं, तो आप चाहें तो उन्हें भी जाके सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Executive Assistant की सैलरी कितनी बन के आएगी, आपकी जो लास्ट सैलरी होगी, इन हैंड सैलरी होगी उसके बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें जो पे स्केल आपको दिया गया है वो मैट्रिक्स लेवल फोर के अकॉर्डिंग दिया गया है, जहाँ पे यहाँ पे सैलरी आपकी लिखी है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड से लेके एट्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड तक की आपकी सैलरी रह सकती है। तो बेसिक सैलरी यहाँ पे आपकी सत्ताईस हज़ार दो सौ रहेगी बच्चों। और जो डीए है, पहले अभी तक आपका जो डीए था वो बच्चों यहाँ पे आपका थर्टी वन परसेंट चलता था, लेकिन इसको इंक्रीज़ कर दिया गया है। अब आपका जो डीए है, जो करंट डीए चल रहा है वो चल रहा है थर्टी फोर परसेंट। तो इसके अकॉर्डिंग आप जब कैलकुलेट करेंगे तो जो आपका डीए होगा वो नाइन टू फोर एट आएगा बच्चों। इसके बाद अदर अलाउंसेस होते हैं वो भी आपके एड ऑन होंगे, जैसे कि मेडिकल अलाउंसेस हो गया, ट्रैवल अलाउंसेस हो गया आपका, ये सब भी इसमें ऐड होगा। इसके बाद आपकी जो टोटल सैलरी रहेगी अराउंड वो रहेगी four zero four four eight per month, ठीक। लेकिन बच्चों इसके बाद आपका डिडक्शन भी होगा, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ये सारे बिल्स काटे जाएंगे, टैक्सेस होंगे, तो सब कुछ मिला के आपका थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ पे आपका डिडक्शन होंगे। इसके बाद जो बच्चों कैश इन हैंड आएगा, जो आपको सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी यहाँ पे three thirty six thousand nine hundred forty eight per month. ये आपकी Executive Assistant की सैलरी रहने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे UPPCL technician की सैलरी के बारे में। तो यहाँ पे भी अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बच्चों जो इसका पे लेवल फोर मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग जो सैलरी है वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड से लेके एट्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड की दी गई है। तो बेसिक सैलरी आपकी जो स्टार्टिंग होगी, जो ज्वाइनिंग करेंगे उनकी सत्ताईस हज़ार दो सौ पर मंथ की सैलरी रहने वाली है। अब बात करते हैं डीए की। तो यहाँ पे बच्चों डीए आपका थर्टी वन की जगह थर्टी फोर से कैलकुलेट होगा, ठीक, जो आपका डीए आएगा इतना आएगा। इसके बाद आपका एचआरए ये काटा जाएगा थ्री थाउजेंड। इसके बाद बच्चों आपका मेडिकल अलाउंसेस उसके टू हंड्रेड रुपीज़ कटेंगे, ठीक है।
सॉरी यहाँ पे ऐड ऑन होंगे। तो ये टोटल मिला के आपकी जो अमाउंट आएगी वो आएगी three nine three nine six four eight. अब बच्चों यहाँ पे आपका डिडक्शन होगा, तो डिडक्शन आपका सीपीएफ होगा डिडक्टेड, उसके बाद इलेक्ट्रिक चार्जेस हो गया, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी चार्जेस हो गया, ये सारे अमाउंट डिडक्ट होके जो सैलरी आपकी रहेगी वो रहेगी थ्री वो thirty five thousand five hundred seventy six इसके आसपास रहेगी और ये जा सकती है छत्तीस हज़ार तक की। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं लास्ट में यहाँ पे कंप्यूटर असिस्टेंट की, तो इसकी भी पे लेवल मैट्रिक्स के फोर के ही अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी जो कि आपकी सेम रहने वाली है। तो ये थी सभी सैलरी के बारे में मैंने डिटेल में बता दिया बच्चों। अब आइए इसके प्रीवियस से क्वेश्चन पेपर अगर आप लोग ने डाउनलोड नहीं करें और इसके प्रैक्टिस एमसीक्यू नहीं लगाए अगर आप लोग ने, तो वो कैसे आपको मिलेंगे, कैसे आप उन क्वेश्चंस को लगाएंगे, वो भी एक वीडियो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, बात करते हैं इसके, तो आपको गूगल में आना है। गूगल में आपको हमारी वेबसाइट यहाँ पे टाइप करनी है, Hindi audience डॉट कॉम, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फर्स्ट लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक। तो यहाँ पे बच्चों जैसे ही आप लोग हमारी वेबसाइट पे एंटर कर लेंगे, आपको यहाँ साइड में क्वेश्चन पेपर और उसी के नीचे प्रैक्टिस एमसीक्यूज़ इसके आपको यहाँ पे कैटेगरी मिल जाएगी। तो आप सीधे डायरेक्ट यहाँ पे प्रैक्टिस एमसीक्यू की कैटेगरी में जा सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, ये आप देख सकते हैं UPPCL Executive Assistant, इसके प्रैक्टिस पेपर आपको मिल जाएंगे एमसीक्यूज़, ठीक। तो आप इसको एंटर करके यहाँ पे आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे सारे आपको जितने क्वेश्चन है प्रैक्टिस वो आप लगा सकते हैं। इसके अलावा इसके क्वेश्चन पेपर कैसे मिलेंगे प्रीवियस या क्वेश्चन पेपर, तो उसके लिए बच्चों यहाँ पे आप सीधे यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, यहीं से आप डायरेक्ट जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिएगा UPPCL computer previous paper. तो यहाँ पे देखिए आप इसी के executive assistant previous year papers के आर्टिकल्स में पहुँच जाएंगे बच्चों। यहाँ पे हमने सभी क्वेश्चंस जितने भी हैं सब्जेक्ट हैं उनके पीडीएफ दे रखी है, देख सकते हैं। कंप्यूटर हो गया, general study, Hindi, English, computer के full form, computer shortcut keys, ये सारे आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद कंप्यूटर का क्विज़ खेलना है तो आप यहाँ से, और इंग्लिश का क्विज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं। बुक्स के बारे में बच्चों को हमने बता रखा है, आप बुक्स के नाम सारी डिटेल यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा यूपीपीसीएल की किसी भी एग्ज़ाम्स के अगर आपको प्रीवियस या क्वेश्चन Paper's चाहिए तो उसकी पूरी डिटेल हमने यहाँ दे रखी है, तो आप इनको यहाँ से पीडीएफ इनकी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि जेई हो गया, technician, personal officer, camp assistant, computer assistant, ARO, assistant engineer, सभी यूपीपीसीएल के आपको Paper's यहाँ से मिल जाएंगे।
तो ये थी आज की वीडियो। इसके अलावा बच्चों अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है UPPCL की किसी भी रिक्रूटमेंट से रिगार्डिंग तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको किसी और एग्ज़ाम्स के प्रीवियस से क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके हमको बता सकते हैं, हम उनको उसके ऊपर भी जल्द ही वीडियो ले आएंगे। और इसके अलावा Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बच्चों, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आप वहाँ पे भी हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लीजिए और आने वाली वैकेंसी के प्रीवियस से क्वेश्चन Paper's और प्रैक्टिस एमसीक्यूज़ की पीडीएफ चाहते हैं अगर आप, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।